संगीत कार मदन मोहन की रचनाओं में शास्त्रिय संगीत आबंत्रित कलाकार डॉक्टर अलकादेव मारूलकर वो भूले दास्तां लोग फिर यादा गई वो भूली दास्तां लोग फिर यादा गई नजर के सामने घटा सी चा गई वो भूली दास्तां लोग फिर यादा गई संगीत कार मदन मोहन की रचनाओं में शास्त्रिय संगीत आज सुनिये इस शुंखला की सात्मी कड़ी संगीत सरिता के शुरताओं मदन मोहन की स्वर रचनाओं में गाय की तत्व का विचार हम शोद के रूप में कर रहे हैं अब प्रश्न उठता है गाय की शब्द का क्या अर्थ हो सकता है वैसे तो देखा जाये तो जो संगीत हम अपनी आत्मा से अपने अंदर की जो क्षरवन इंद्रिये हैं उनसे सुनते हैं तो जहन में वो संगीत वो विचार आ जाता है लेकिन शब्दों में कहना बहुत मुश्किल हो जाता है फिर भी गाय की शब्द का जो अर्थ उपरी तौर से स्थूल रूप से हम समझना चाहेंगे तो कह सकते हैं जो संगीत विचार जो एक विशिष्ट संगीत शैली प्रस्तुती करण में उपयोग में लाई जाती है जिसमें कलाकार के संसकार, तालीम, मेहनत और उसका अनुभव बोलता है उस विशिष्ट शैली को हम गाय की कह सकते हैं मदन मोहन के संदर्ब में इस गायकी के और भी थोड़े थोड़े अलग अर्थ निकलते हैं मैं तो मानती हूँ फिल्म संगीत जैसा बंधा हुआ संगीत जो प्रसंगों के अनुसार लिखा जाता है, स्वर्बद होता है जब हम प्रस्तुत करने जाते हैं, जिस तरकी स्वर्थंद्रता हमें उस गाने में प्रस्तुती करन में मिलनी चाहिए वो बहुत कम संगीत कारों के संगीत में प्राप्त होती है ऐसा मेरा अनुभव है हर संगीतकार को पूरी तरह से मैं मानते हुए भी कह सकती हूँ मदन महन के अलावा बहुत से संगीतकारों ने जे संगीत बनाया है वो जिसको हम इंगलिश में कट टू कट ऐसा कहते हैं मातरा टू मातरा मातरा से मातरा तक ऐसा संगीत बंधा हुआ होता है लेकिन मदन मोहन के संगीत में बहुत अंदर जो इसको हम लोग बिना कहा गया संगीत प्रस्तुत करने में आगे लाने में मदद मिलती है वही अभिप्रेथ है गाय की शब्द का अर्थ मुझे देखिए संगीत कार मदन मोहन ने अनेक अनेक राग रागेनियों को अपने संगीत में समाहित किया ये तो हमने देखा अभी देखेंगे भी और एक गीत है जिसकी शुरुवात बहुत ही आकरशक रूप से होती है जौनपुरी के एक खास सरवाक्य से शुरू होती है लेकिन बात में जाकर काफी और सिंदूरा जैसे धुन रागों से उसके सजावट की गई है और अलगी चहरा बन गया है उस गीत का फिल्म हस्ते जख्म कि ये बहुत मशूर गजल है आज सोचा तो आंसु भराए मुद्दते हो गई मुस्कुराए देखिए इस गीत को जब बाक्के से शुरू हुआ फिर बाद में शुद्ध निशाद पर भी नीचे मंदर सब्तक में आ गये उसके बाद धेवत भी शुद्ध लगाया गया और दोनों धेवतों की इस समायोग से वो गीत इतना खुबसूरत बन गया है और जो भाव संप्रेशित करने की उस गीत मे बात है आज सोचा तो आंसू भराए वो जो असहायता है नाइका की वो बहुत अच्छी तरह से व्यक्त हो गई है आज सोचा तो आंसू भराए आज सोचा तो आंसू भराए मुक्तते हो गई मुस्कुराए आज सोचा तो आंसू भराए मुक्तते हो गई मुस्कुराए आज सोचा तो आंसू भराए मुक्तत अच्छी तरह सोचा तो आंसू भराए हर कदम पर उधर मुड़िक देखा हर कदम पर उधर मुड़िक देखा मुझ की महफिल से हम उठी तो आए आचो चा तो आचो भराए आचो चा तो आचो भराए देखिए गित कैसे शुरू होता है आचो चा तो आचो भराए आचो चा तो आचो भराए अब जानपुरी का यह जो खास लगाव है रे मापा मापली धा मगरे साथ अब यहां से शुरूआत तो होती है लेकिन पूरा गित बाद में दूसरी जगह जा रहा है और जो उस पहली पंक्ति को कहीं भी न बिगाड़ते हुए जा रहा है मुद्धते हो गई मुस्कुराए पधसार गरने धाप धाप गमर इस तरह से कौमल धहवत और शुद्ध धहवत दोनों ही लगाओ गीत के अंदर के जो भाव है जो करुन रस युक्त जो भाव है उनको कितनी सुन्दरता से दिखा रहा है अब आप सुनिए सिंदूरा या काफी जो बहुत ही आसपास के ही धुनराग है उनमें मैं आपको एक जूला सुनाती हूँ जो सावन के महने में गाया जाता है ओ रंगरसिया आई सावन की बहार उसमें भी जो मैं अंतरा सुनाने जाओंगी उस अंतरे में वही आज सोचा तो आसु भराय जैसा ही कुछ भाव आपको देखेगा और आप समझेंगे कि कलाकार की सोच कहां कहां तक पहुँचती है संगीतकार कहां कहां देखते हैं जहां न देखे कवी वहां शायद मदन मोहन की दृष्टी पहुँचती होगी और रसियारे आई दावन की बाहार और रसियारे आई दावन की बाहार मन में की दृष्टी पहुचती है खादी एक बाहार और रसियार घर बनना सुहार मैं जूलूंगी तोर साथ मैं जूलूंगी तोर साथ करके जोरा हूं जूलूंगी तोर साथ और रसियारे आई दावन की बाहार अब सुनिए लताजी की आवाज में ये लोकप्रिय गीत जो आपकी दिदे के तारों को छेड़ेगा आज सोचा तो आंसो भराए आज सोचा तो आंसो भराए मुद्दते खा गई मुस्कुराए आज सोचा तो आंसो भराए आज सोचा तो आंसो भराए संगीत कार मदन मोहन की रचनाओं में शास्त्रिय संगीत ये थी इस शुंखला की साथे गई आमंत्रित कलाकार डॉक्टर अलकादेव मारूकर संगतकार थे तबले पर दैश को संब्ले सिंथिसाइजर पर रविंद्र कामले और हार्मोनियम पर अजय जोगलिकर विवित भारती के संग्रहाले से प्राप्त इस करक्रम की प्रस्तुत करता कांचन प्रकाश संगी अबादानिनाला का दड़ाले नही दड़ाले नहीं दौ झा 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 झा